हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? आशा करती हूँ कि आप सब अच्छे होंगे। हर हर महादेव। तो आज की वीडियो में हम जानेंगे कि एकादशी के दिन चावल क्यों नहीं खाए जाते हैं। आप सभी का स्वागत है आपके अपने चैनल में। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। एकादशी के दिन खान पान को लेकर कुछ बातों का विशेष ध्यान रखना चाहिए। एकादशी पर जो सबसे वर्जित काम है वो चावल का सेवन करना है। आइए जानते हैं आखिर एकादशी पर चावल खाने की क्यों मनाही है। यह मार्गशीर्ष का पवित्र महीना चल रहा है। आज कृष्ण पक्ष की एकादशी तिथि है। आज सभी वैष्णव भक्त एकादशी का व्रत पूरे विधि विधान से भगवान नारायण के प्रति रखते हैं। शास्त्रों में बताया गया है कि इस दिन फलों का सेवन करना चाहिए, अनाज भूलकर भी नहीं खाना चाहिए। जो लोग इस दिन व्रत नहीं भी रखते उनको भी आज के दिन एक जरूरी बात ध्यान रखनी चाहिए। एकादशी के दिन भूलकर भी चावल नहीं खाने चाहिए। एकादशी के दिन चावल खाने की मनाही होती है। जो लोग एकादशी के दिन चावल खाते हैं वे लोग शास्त्रों के अनुसार नरकगामी कहलाए जाते हैं। हिंदू धर्म में कुछ चीज़ों के लिए सख्त नियम बताए गए हैं, उसमें से एक है एकादशी के दिन चावल खाना। ऐसा माना जाता है कि जो लोग एकादशी के दिन चावल खाते हैं वह महापापी कहलाए जाते हैं और वैष्णव द्रोही का कलंक इनके सिर पर लग जाता है। आइए जानते हैं आखिर एकादशी के दिन चावल न खाने के पीछे क्या कारण है। पौराणिक कथा के अनुसार एक समय की बात है, महर्षि मेधा ने देव शक्ति के प्रकोप से स्वयं को बचाने के लिए अपनी योग शक्ति का प्रयोग किया और वह धरती के अंदर समा गई। फिर उनका जन्म जौ और चावल के रूप में हुआ। ऐसा माना जाता है कि जिस दिन यह घटना हुई थी वह एकादशी का दिन था। ऐसा माना जाता है कि जो लोग एकादशी के दिन चावल खाते हैं उनकी तुलना महर्षि मेधा के अंग को खाने के समान माना जाता है और इस दिन जो लोग चावल खाते हैं घोर पाप वाली श्रेणी में आ जाते हैं। इसलिए इस बात का विशेष ध्यान रखना चाहिए कि एकादशी के दिन भूल कर भी चावल न खाए। विष्णु पुराण समेत अन्य धर्म ग्रंथों में बताया गया है कि भगवान विष्णु को सबसे प्रिय तिथि एकादशी है। इस दिन फलों को ग्रहण किया जाता है। ये सब करके भगवान विष्णु का आशीर्वाद पाया जा सकता है। वैसे तो भगवान विष्णु को जगत का पालनहार कहा जाता है। इस नियम के अनुसार व्रत करने से पुण्य पाया जा सकता है, लेकिन जो लोग इस दिन व्रत नहीं भी रखते हैं और चावल खाते हैं उनके जन्म जन्मांतर के संचित किए गए पुण्य मात्र एक चावल के अंश को खाने से खत्म हो जाते हैं और इन्हें इसका पाप भोगना पड़ता है। आशा करती हूँ कि ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। तो मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए खुश रहिए, स्वस्थ रहिए। भगवान विष्णु जी का आशीर्वाद आप और आपके पूरे परिवार पर हमेशा बना रहे।